हेलो गाइस आज मैं आपके साथ सेर कर रही हूं राजस्थान की परशिद कचरी की चटनी जब सबजी से मन भर जाए तो इस चटनी को जरूर बनाईएगा ये खाने में भोती टैस्टी लगती है तो इसे बनाने के लिए हमने कुछ कच्रिया ली है इनका छिलका हमने उतार लिया है कुछ कलिया हमने लैशून के लिए है और 4-5 हमने सूखी साबुत लाल मिर्च ली है इस चटनी को आप सिल्बट्टे पर बना सकते हैं सिल्बट्टे पर बनाई हुई चटनी खाने में बहुत ही टैस्टी लगती है लेकिन आज हम इसको मिक्सी में पीस कर बनाएंगे तो इसके लिए हम एक ग्रांडर ले लेंगे और इसमें हम सब कच्रियों को डाल देंगे और लेशुन की कलियों को भी डाल देंगे और मिर्ची भी इसमें डाल देंगे अब हम इसमें टैस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि कच्रियों में पहले से ही पानी रहता है, तो इसको हम पीस लेंगे अच्छे से पीस कर हम इसका पेष्ट तयार कर लेंगे तो इसका अच्छा सा पेष्ट बन चुका है, तो आप इस चटनी को इस तरीके से भी खा सकते हैं, ऐसे भी ये चटनी बहुत टैस्टी लगती है, लेकिन हम इसको तड़का लगाएंगे, तो गैस पे पैन रख दिया है, इसमें हम एक चमच देसी गी डाल देंगे, अगर गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर लो रखना है, तो लो फ्लेम पे हम इसको अच्छे से चटकाएंगे, तो ये चटक गया है, अब हमने जो पेष्ट तयार किया है, वो इसमें हम डाल देंगे, तो ये हमें सावधानी पूरक डालना है, क्योंकि गी उचलता है, तो इसको पर लिए पकने देंगे, कच्रियों को काट कर और दूप में अच्छे से सुखा कर, हम इसका पाउडर बना कर महिनों तक हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं, और जब भी हमारा मन करे हम इसको बना कर खा सकते हैं, राजस्थान में तो ये कच्री की चटनी बहुत ही फैमस है, क्योंकि वहां पे बहुत ज़्यादा कच्री पाई जाती है तो ये खाने में भी बहुत स्वादिश्ट लगती है तो हमारी कच्री की चट्नी बन गई है अब हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बन और इसको निकार लेते हैं एक कटोरी में तो आप इस चट्नी को रोटी प्राठा और साथ में धाई और चाच लीजिएगा ये खाने में बहुत स्वादिश्ट लगती है तो आपको हमारी कच्री की चट्नी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ट